सलमान खान के रियालिटी शो बिग बॉस 17 में सामनी बीग चल रहा है जिस वज़ा से घर का महौल पूरी तरह से बदल चुका है इस शो में अंकिता लुखंडे और विकी जैन से मिनने के लिए कपल की माय आई जिन्होंने अपनी बच्चे को समझाने का काम किया अंकिता और विकी की माओं ने खेल में कम से कम लड़ाई करने की बाद कही इसी बीच अंकिता लुखंडे की सासु मा ने बहुरानी से अपनी नराजगी भी जाहिर की विकी की मा ने शो से भारा कर भी अंकिता के खिलाफ कई सारे बाती की हैं जिसकी वज़र से कई सिलिप्स इस पर अपनी राय दे रहे हैं। वाई आप शोग की कंटिस्टेट रहे चुके एश्वेरर शर्मा ने भी विकी जैन की मा को खरीखोटी सुनाई है। दरसल बिग बॉब 17 में विकी जैन की मा ने अंकिता लुखंडे को बताया कि उन्होंने अब जब अपने विकी को लाद मारी थी तो विकी के पापा ने सीधा अक्टरस की मा को फोन कर दिया था और पूछा था कि क्या वो भी अपने पदी को ऐसे ही लाद मार दी थी। अंकिता ने अपनी सासु मा की ये बात सुनकर पूरे जैन परिवार से माफी मांगी थी। अंकिता की सासु मा के इस विधार पर कई सेलिप्स अपनी राए दे रहे हैं जिसमें अंकिता के खिलाफ खड़ी होने वाली इश्वेरा शर्मा भी अब शामिल हो चुकी है। इश जोने अंकिता को भी बहुत जादा कहा है। एश्वेरा शर्मा ने आकि ये भी कहा कि दोश हमेशा महिला पर मढ़ जाता है। वो सिर्फ इसले बोल रही है क्योंकि विक्की उनका बेटा है। वो उसे कुछ भी नहीं बोल रही है और सिर्फ अंकिता पही आरोप लगाती ज क्योंकिता कने झाले लगी है क्योंकिता है। जोर्मा ने आरोप लगाती जानियिस ये जादा सिर्फ जादा बोल रही है।